साल 2016 में एक फ़िल्म आई थी सुल्तान, जिसमें सुल्तान बने सलमान खान ने तो दर्शकों का दिल जीता ही था। साथ ही उनके दोस्त गोविंद बने एक्टर ने भी दर्शकों के दिलों में अपनी अलग जगह बनाई थी। रे सुल्तान कर दे चढ़ाई कहने वाले गोविंद बने एक्टर ने अपने दोस्त का हमेशा साथ देने वाला और सुख में भले ही उसके साथ ना, पर दुख में हमेशा साथ दिखाई देने वाले दोस्त के रूप में दर्शकों का खूब मनोरंजन किया था। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि फ़िल्म में गोविंद का किरदार निभाने वाले अभिनेता आज कहाँ हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं? शायद ही आप जानते होंगे, इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। पर फ़िल्म सुल्तान के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फ़िल्म में सलमान के दोस्त गोविंद का किरदार निभाने वाले अभिनेता का असली नाम अनंत विधात है, जिनका जन्म साल 1984 को ग्वालियर में हुआ था, जिसके चलते इन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई यहीं से कंप्लीट की और दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। बात करें अनंत विधात के अभिनय करियर के बारे में तो बता दें, महज 10 साल की उम्र में अनंत ने नेशनल स्कूल ऑफ़ ड्रामा में एक वर्कशॉप में हिस्सा लिया था, जिसके बाद इन्होंने अभिनय में अपना करियर बनाने का फैसला किया। इनके इस फैसले को इनके माता पिता ने भी इसका समर्थन किया और फिर कॉलेज के तीसरे वर्ष के दौरान इन्होंने दिल्ली स्थित एक थिएटर में काम करना शुरू कर दिया। इसी दौरान इन्होंने हवालात नाटक का भी निर्देशन किया और साल 2005 में अनंत Bollywood में अपनी किस्मत आजमाने के लिए मुंबई चले गए, जिसके बाद ये साल 2014 में अली अब्बास ज़फ़र से मिले, जो उस समय गुंडे को कास्ट कर रहे थे, जिन्होंने इन्हें अपनी फ़िल्म में काम करने का मौका दिया। इस तरह फिर अनंत विधात को अपनी पहली फ़िल्म करने का बहुत बड़ा मौका मिला, जिसमें इन्होंने बेहतरीन एक्टिंग की, जिसके चलते इन्हें सलमान खान के साथ सुल्तान टाइगर ज़िंदा है और भारत जैसी फ़िल्मों में भी काम करने का मौका मिला। लेकिन अगर बात करें अनंत विधात के आज के बारे में, आपको बता दें कि आज ये अपनी 38 इयर्स की उम्र पार कर चुके हैं और बीते इन छह सालों में अभिनेता अनंत विधात काफ़ी ज़्यादा बदल चुके हैं। बात करें इनमें आए बदलाव के बारे में तो जहाँ ये फ़िल्म में काफ़ी पतले दुबले से क्लीन शेव के साथ एकदम सिंपल पैंट शर्ट में नज़र आए थे और इनका रंग भी काफ़ी दबा हुआ था। वहीं आज ये अभिनेता काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश हो चुके हैं, जहाँ ये स्टाइल के मामलों में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नज़र आते हैं और इनका पहले से रंग भी काफ़ी ज़्यादा गोरा आ चुका है। बता दें कि आजकल भी ये ज़्यादातर क्लीन शेव में ही दिखाई देते हैं। इसी के साथ आपको बता दें, अभिनेता अनंत विधात आज भी सिंगल है और अभी भी अपने एक्टिंग करियर में एक्टिव है, जिन्हें हाल ही में फ़िल्म मेरे देश की धरती में देखा गया। तो दोस्तों, आप अभिनेता अनंत विधात के आज के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएँ। साथ ही इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।